तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर अपने YouTube channel Dream India Study Point में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे electrical supply system and motor के बारे में, और आपका ये चैप्टर है थर्ड और आपका सब्जेक्ट है energy conservation. आपका फर्स्ट और सेकंड लेसन कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको फर्स्ट और सेकंड लेसन आपको पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी हुई है सभी subject की polytechnic 4th semester के, आप वहां पर क्लिक करें और polytechnic 4th semester के कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए आज बात करते हैं हम electrical supply system and motor chapter के बारे में। सबसे पहले हम जानेंगे विद्युत सप्लाई सिस्टम के प्रकार, टाइप ऑफ इलेक्ट्रिकल सिस्टम। देखिए, इलेक्ट्रिकल पावर को पावर सबस्टेशन से उपभोक्ता तक पहुंचाने के माध्यम को विद्युत सप्लाई सिस्टम कहते हैं। मतलब जहां पर इलेक्ट्रिकल पावर आपकी बन रही है सब स्टेशन, ठीक है, वहां से हम लोगों तक आने को हम क्या कहते हैं, इलेक्-, इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ठीक है। वहाँ से जो बिजली हम तक आ रही है उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल सिस्टम। यह दो प्रकार के होते हैं, A C and D C supply और Transmission एंड अंडरग्राउंड सप्लाई। जो Transmission हमारी लाइन डली रहती है खंभों वगैरह पर वो, और अंडरग्राउंड लाइन वाली, ठीक है। इसके बाद हम जानेंगे विद्युत सप्लाई सिस्टम तीन भागों में मिलकर बनते हैं। जो विद्युत सप्लाई सिस्टम होते हैं आपके, ये तीन भागों से मिलकर बनता है आपका। एक पावर स्टेशन, संचरण लाइन या Transmission लाइन, और आपकी वितरण लाइन, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन, ठीक है। एक आपकी पावर स्टेशन, Transmission लाइन और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। ये तीन से मिलकर आपकी बनती है क्या, विद्युत सप्लाई सिस्टम। देखिए, इसी के बाद हम इसमें पढ़ेंगे एसी पावर सप्लाई सिस्टम का एकल आरेख, मतलब आपकी एसी पावर सप्लाई सिस्टम की सिंगल लाइन डायग्राम, ठीक है। तो आपको सिंगल लाइन डायग्राम अगर आपको पढ़ना है तो हमने TDEP के आपके फर्स्ट वीडियो लेक्चर में आपको पढ़ाया था सिंगल लाइन डायग्राम, देख लीजिए। तो देखिए, आपको यहाँ पर भी हम आपको रिपीट करा देते हैं सिंगल लाइन डायग्राम आपका। देखिए, इसमें आपके चार सब स्टेशन होते हैं, ठीक है। पहला सब स्टेशन होता है आपका प्राइमरी Transmission सब स्टेशन, ठीक। इसमें आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर की सहायता से पावर को 11 केवी से 132 केवी में कन्वर्ट किया जाता है। दूसरा आपका होता है सेकेंडरी Transmission सब स्टेशन। इस सब स्टेशन में आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से 132 केवी को 33 केवी में कन्वर्ट किया जाता है। इसके बाद आपका आता है trans primary distribution sub station. इसमें आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से 33 केवी को 11 केवी में कन्वर्ट किया जाता है। और चौथा और लास्ट आपका Transmission जो आ-, ये सब स्टेशन जो आपका आता है वो है सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन। इसमें आपकी 11 केवी को 400 वोल्ट में कन्वर्ट किया जाता है, किसमें, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से। अगर देखिए आपको सिंगल लाइन डायग्राम अच्छे से समझना है तो आप जाएं और Transmission वाले सब्जेक्ट का आप फर्स्ट वीडियो लेक्चर देख लें, ठीक है। उसमें हमने आपको जी अच्छी तरह से और एकदम डिटेल में समझाया है। यहाँ पर भी आपको समझा देते हैं। देखिए, प्राइमरी Transmission सबस्टेशन क्या होता है। इसमें उत्पन्न की गई विद्युत ऊर्जा को एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाकर 132 केवी, 220 केवी, 400 केवी में बदलते हैं। इसके बाद ऊर्जा को ट्रांसमिट करते हैं या ऊर्जा को हम आगे बढ़ाकर आगे भेजते हैं किसमें, सेकेंडरी Transmission सबस्टेशन में। तो इसमें 132 केवी को केवी के पावर को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाकर 66 केवी या 33 केवी में बदलते हैं। तीसरा जो हमारा है वो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन। इसमें हम 33 केवी जो हमारी उत्पन्न की गई ऊर्जा को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से 11 केवी में कन्वर्ट करते हैं और इसके बाद पावर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इसके बाद हमारा जो चौथा है सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन, तो इसमें 11 केवी को विद्युत 11 केवी की विद्युत ऊर्जा को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से 400 वोल्ट में बदलते हैं हम, उसके बाद पावर को उपयोग में लेते हैं या ट्रांसफार्मर तक आती है। देखिए, आप इसमें सिंगल लाइन डायग्राम में आप सीधा सीधा समझिए, आपके इसमें चार सब स्टेशन होते हैं। आप इतना चित्र याद कर लीजिए, ठीक है, आप इसमें मात्र इतना सा चित्र याद कीजिए। इसके बाद याद रखिए इसमें चार सब स्टेशन होते हैं। आपको इसी चित्र को चार बार बना देना, मतलब चार बार रिपीट कर देना है आपको इतने से चित्र को, ठीक है। इसी चित्र को आपको चार बार बना देना है। और देखिए चार सब स्टेशन होते हैं। पहले सब स्टेशन का नाम होता है हमारे प्राइमरी Transmission सबस्टेशन, दूसरे का होता है सेकेंडरी Transmission सबस्टेशन, तीसरे सब स्टेशन का नाम होता है प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन और चौथे का होता है सेकेंडरी ट्रांस डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन। देखिए आपको केवल पहले प्राइमरी Transmission सबस्टेशन में स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाना है। उसके बाद तीनों जो आपके सबस्टेशन है इसमें आपको स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करना है, ठीक है। इसमें आपको 11 केवी को 132 केवी में बदलना है, इसमें 132 केवी को 33 केवी में बदलना है, इसमें 33 केवी को 11 केवी में बदलना है और इसमें आपको 11 केवी को 400 वोल्ट में बदलना है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से। तो ये था हमारा सिंगल लाइन डायग्राम। अगर आपको और अच्छे से समझना है तो आप Transmission subject का फर्स्ट वीडियो लेक्चर देख लें, उसमें हमने एकदम डिटेल में आपको समझाया है। और हम समझते हैं loss in electrical power distribution. देखिए विद्युत वितरण में हानि, क्या-क्या हानि होती है। वितरण तंत्र में होने वाली हानि ही पूरे तंत्र में होने वाली पावर हानि है। मतलब जो वितरण तंत्र में हानि होती है अपनी, जो आपकी वितरण तंत्र में हानि होगी वह आपकी पूरे तंत्र में होने वाली हानि पावर हानि है, ठीक है। इसमें अधिकतर हानि प्राथमिक तथा द्वितीयक, यहाँ पर लिखा है आपका द्वितीयक वितरण तंत्र में होती हैं, ठीक। इसके बाद हम पढ़ते हैं इसी के अंदर एक पॉइंट, ये आपका तीसरा पॉइंट है, तीसरा topic technical electrical power losses, मतलब आपका तकनीकी विद्युत पावर हानियाँ क्या-क्या हैं। तो देखिए वितरण लाइन में या हम कह लें डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में उपयंत्र तथा तार के द्वारा लॉसेस होता है। इस प्रकार की हानि को टेक्निकल इलेक्ट्रिकल पावर लॉस कहते हैं। तकनीकी विद्युत हानियों, हानियाँ दो प्र, दो भागों में वर्गीकृत किया गया है या फिर तकनीकी विद्युत हानि को हम दो भागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से भाग हैं? देखिए, आपका जो है पहला है आपका फिक्स्ड टर्न टेक्निकल लॉसेस और आपका दूसरा है वेरिएबल टेक्निकल लॉसेस। हम सबसे पहले जानते हैं फिक्स्ड टेक्निकल लॉसेस के बारे में। यह हानि कुल विद्युत हानि का एक बटे चार से एक बटे तीन होता है। यह मतलब कुल हानि का एक बटे चार से एक बटे तीन भाग होता है, ठीक है। यह ज़्यादातर ऊष्मा व आवाज़ के रूप में उत्पन्न होती है जब ट्रांसफार्मर को ऑन करते हैं, या फिर ये आपकी जो फिक्स्ड और टेक्निकल लॉसेस है आपका ये किस पर ऊष्मा और आवाज़ के रूप में उत्पन्न होता है, ठीक है, जब हम ट्रांसफार्मर को ऑन करते हैं। यह निम्न बातों पर निर्भर करती है: leakage current losses, open current losses, corona losses और परावैद्युत लॉसेस। इसके बाद हम समझते हैं वेरिएबल टेक्निकल लॉसेस। तो यह हानि कुल विद्युत हानि की दो बटे तीन या तीन बटे चार भाग होती है। इस प्रकार की हानि होने के कारण लाइन की प्रतिबाधा, प्रतिरोध तथा जूल ऊष्मा हानि है। इस प्रकार की हानि आपकी क्या है? प्रतिबाधा, प्रतिरोध तथा जूल ऊष्मा हानि है। इसके बाद हम पढ़े, देखिए अगला जो पॉइंट है हमारा वो है अंडरस्टैंड इलेक्ट्रिकल बिल। तो अंडरस्टैंड इलेक्ट्रिकल बिल के अंतर्गत आपका आता है पहला पॉइंट टैरिफ स्ट्रक्चर। देखिए टैरिफ स्ट्रक्चर क्या है, आप एक तरह से समझ सकते हैं टैरिफ स्ट्रक्चर क्या है। आप एक तरह से समझे टैरिफ जो हम पहले डलवाते थे सिम वगैरह में कि हम जितना टैरिफ करवाएँगे जितने का उतनी ही हम बात कर सकेंगे या कॉल या मैसेज उतनी ही कर सकेंगे जितनी टैरिफ में होगा। तो एक तरह का टैरिफ ये भी है। आपका टैरिफ लागू करने का मुख्य उद्देश्य विद्युत उत्पादन में व्यय किए गए धन का विद्युत उपभोक्ताओं से वसूल करना। देखिए सीधा सा मतलब है टैरिफ स्ट्रक्चर का, आप टैरिफ लागू करने का मुख्य उद्देश्य क्या है, जो विद्युत उत्पादन या बिजली बनाने में जो भी हमारे खर्च आए हैं या जितनी भी धनराशि खर्च हुई है उन सब की वसूली करना किससे, जनता से या उपभोक्ताओं से, यूज यूज करने वाले लोग हैं हम लोग, हम लोगों से वसूल करना है जो पैसे खर्च मतलब विद्युत उत्पादन करने में हुए हैं, ठीक है, ता उपभोक्ताओं से वसूल करना है ताकि समयोपरांत नवीन बिजली घर का जो है नवीन बिजली घर का निर्माण किया जा सके। और टैरिफ में दो प्रकार के चार्ज होते हैं। मतलब ये टैक्स हमसे क्यों लिया जाता है? ताकि एक नए बिजली घर का हम निर्माण कर सकें या फिर बिजली ज़्यादा बना सकें। अब टैरिफ के अंतर्गत टैरिफ को दो भागों में बांटा गया है। टैरिफ में दो प्रकार के चार्ज आते हैं। एक है आपका एनुअल फिक्स्ड चार्ज, ठीक है, इसके अंतर्गत मूल राशि जैसे विद्युत का उत्पादन, संचरण, वितरण, मापन आदि के प्रयुक्त आदि के लिए प्रयुक्त मशीन, उपकरण, उच्च पदाधिकारी के वेतनमान आदि आते हैं। देखिए एनुअल फिक्स्ड चार्ज आपका क्या है? एनुअल फिक्स्ड चार्ज आपका है मतलब ये विद्युत का उत्पादन करने में, ठीक है, संचरण करने में, वितरण करने में, मानक आदि और विद्युत बनाने में, मशीनों में, उपकरण में और जो हमारे कर्मचारी लगे हुए हैं तो उनको जो भी वेतन मिलता है उन सब में जाता है हमारा ये टैक्स। कौन सा? एनुअल फिक्स्ड चार्ज। तो ये चार्ज हमारा इन सभी लोगों में बढ़ता है, ठीक। इसके बाद हमारा आता है, इसके बाद आपका है एनुअल ऑपरेटिंग चार्ज। तो एनुअल ऑपरेटिंग चार्ज में देखिए इसके अंतर्गत देखिए इसके अंतर्गत शक्ति प्रणाली की प्रचालित कीमत जैसे ईंधन, जल, तेल, शीतलक, स्नेहक प्रणाली की मरम्मत, देखभाल तथा टैक्स, एंट्रेंस, इंश्योरेंस तथा लघु पदाधिकारी तथा कारीगरों के वेतन आते हैं। मतलब इस टैक्स के अंतर्गत हमारे क्या क्या आते हैं? एनुअल ऑपरेटिंग चार्ज के अंतर्गत आपके आते हैं जैसे जो ट्रांसफार्मर में ईंधन डल रहा है, तेल डल रहा है, ठीक है, शीतलक करने में, स्नेहक करने में, प्रणाली की मदद करने में, ट्रांसफार्मर की मरम्मत करने में और देखभाल करने में टैक्स आते हैं, एंट्रेंस आते हैं। तो ये सभी आपके आते हैं एनुअल ऑपरेटिंग चार्ज के अंतर्गत आपके ये सब आते हैं। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे जो हमारा दूसरा पॉइंट है अंडर अंडरस्टैंडिंग इलेक्ट्रिकल बिल का हमारा दूसरा पॉइंट है फैक्टर फॉर फिक्स्ड डट टैरिफ। जो हमारा टैरिफ निर्धारण के लिए निम्न कारकों पर विचार किया जाता है, मतलब जो हमारा टैरिफ निर्धारित किया जाता है तो उसके पहले हम निम्न कारक पर विचार करते हैं, जैसे total annual fixed charge, total annual running charge, maximum demand, उपभोक्ता की गई विद्युत ऊर्जा किलोवाट घंटा, उपभोक्ता की उपयोग की गई विद्युत ऊर्जा किलोवाट घंटा, मतलब हमारी कितनी विद्युत ऊर्जा उपयोग की जा रही है, विद्युत भार की प्रकृति, विद्युत भार की शक्ति गुणक, और देखिए सातवां है डाइवर्सिटी फैक्टर। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कैरेक्टरिस्टिक स्टिक ऑफ आइडियल टैरिफ। तो देखिए कैरेक्टरिस्टिक ऑफ आइडियल टैरिफ मतलब एक अच्छे टैरिफ की क्या-क्या विशेषताएँ हैं, कि मतलब एक आपका अच्छा टैरिफ हो उसकी हम क्या-क्या विशेषताएँ लिखते हैं। तो देखिए टैरिफ सरल होना चाहिए, ठीक है, टैरिफ सस्ता होना चाहिए, टैरिफ उपभोक्ताओं द्वारा सहज स्वीकार होनी चाहिए, होना चाहिए, ठीक है। टैरिफ से उपभोक्ताओं को प्रोत्साहन मिलना चाहिए। टैरिफ उपभोक्ता तथा सप्लायर दोनों को समान रूप से लाभ प्रदान करना चाहिए। मतलब एक हमारा जो टैरिफ हो वो ऐसा हो जो यूज कर रहा है उसको भी लाभ हो और विक्रेता को भी जो कि है वो लाभ हो। देखिए टैरिफ आप एक तरह से समझ सकते हैं, टैरिफ हमारा एक तरह से रिचार्ज है, ठीक। जैसे हम फ़ोन वगैरह में पहले रिचार्ज कराते थे उसी तरह का हमारा टैरिफ है। देखिए तो इसके अगले वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे टाइप ऑफ टैरिफ।